भारतीय जनता पार्टी, himachalpradesh की भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता इस हालत में मूक दर्शक बनकर नहीं बैठ सकते। प्रदेश की भाजपा की भारतीय जनता पार्टी ने ये निर्णय किया है, जहां कांग्रेस के मुख्यमंत्री और कांग्रेस की सरकार जश्न मनाने की तैयारी कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सड़कों पर उतर के इस सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करने जा रहा है। सात तारीख से लेके अगले तीन चार दिन तक लगातार हर जिला में इस सरकार के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता प्रदर्शन करने जा रहा है। आज डिपो में राशन गायब है, सीमेंट के रेट महंगे हो गए हैं। हर, मेरा ये कहना कि हर मोर्चे पे ये फेल सरकार जो है उसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सड़कों पे उतरेगा, सरकार का विरोध करेगा। और मुख्यमंत्री जी से हम निवेदन करना चाहते हैं, अगर उनसे सरकार नहीं चल रही है तो सरकार से इस्तीफा दे दें। प्रदेश की जनता बेहाल है, कांग्रेस के नेता मालामाल हैं। सरकार को अपने पद से इस्तीफा देके पुनः जनादेश प्राप्त करना चाहिए, ऐसा मैं निवेदन करना चाहता हूं। himachalpradesh की माननीय सुखविंदर सिंह सुक्खू जी की कांग्रेस की सरकार के दो साल पूरे हो गए हैं और ऐसा सुनने में आया है कि कांग्रेस पार्टी और माननीय मुख्यमंत्री जी इस दो साल का जश्न मना रहे हैं सरकार पूरा होने का। बड़े अचरज की और अचंभे की बात है, जो सरकार सभी फ्रंट्स पर नाकाम है, पूरी तरह फेल सरकार है, वो किस बात का जश्न मना रही है? शायद ये जश्न मना रहे हैं जो हमारी himachalpradesh की बहनें हैं, लाखों बहनों को ठगने का जश्न मना रहे हैं। पंद्रह सौ देने का वायदा किया था, दिया किसी को नहीं। बिजली के रेट बढ़ाने का जश्न मना रहे हैं। लाखों उपभोक्ता जिनको जयराम जी की सरकार ने सवा सौ यूनिट बिजली फ्री दी थी, उसको समाप्त करने का जश्न मना रहे हैं। हर स्लैब में लाखों उपभोक्ताओं को रेट बढ़ाकर जो सौगात दी है उसका जश्न मना रहे हैं। himachalpradesh में उद्योगों को समाप्ति की ओर ले जाने का जश्न मना रहे हैं। himachalpradesh के उद्योगों में जो बिजली है वो पंजाब हरियाणा से भी महंगी सरकार ने कर दी है और पलायन इंडस्ट्री का लगातार himachalpradesh से जम्मू कश्मीर की तरफ, हरियाणा की तरफ, पंजाब की तरफ हो रहा है और ऐसा खतरा मंडरा मंडरा रहा है कि लाखों जो हमारे कामगार प्रदेश के जो इन फैक्ट्रियों में रोजगार प्राप्त किए हुए थे वो बे, बेरोजगारी की कगार पे खड़े हैं। इस बात का जश्न सरकार मना रही है। इसकी फौज खड़ी करके जिसको माननीय अदालत ने, हाई कोर्ट ने बेदखल कर दिया है, उनकी कोठियों से, उनके बंगलों से, उनकी कारों से उनको बेदखल कर दिया है और एक बहुत लंबी चौड़ी फौज अपने चहेतों की कैबिनेट रैंक देके प्रदेश के खजाने को दोनों हाथ से लूटने का जो काम माननीय मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं, क्या उसका जश्न सरकार मना रही है? प्रदेश में विकास के लिए पैसा नहीं है, विकास के लिए धन नहीं है, लेकिन दोनों हाथों से पैसा अपने चहेतों पर लुटाया जा रहा है। सरकार शायद इस चीज का जश्न मना रही है। हजारों संस्थान बंद करने का जश्न सरकार मना रही है। पूर्व की सरकार ने, जयराम जी की सरकार ने, bjp की सरकार ने जो तहसीलें, जो पटवार सर्कल, एसडीएम कार्यालय, एक्शन कार्यालय, एससी कार्यालय, पीएचसी, सीएचसी, हॉस्पिटल खोले थे, जो विधिवत रूप से चल भी गए थे, बीडीओ ऑफिस खोले थे जो चल भी गए थे, जहां स्टाफ भी आ गया था, काम भी शुरू हो गया था, जनता को उसका विधिवत लाभ मिलना शुरू हो गया था, उन सभी संस्थानों को बंद करने का जश्न ये प्रदेश की सरकार दो साल पूरा होने पे मना रही है। लेकिन उस सहायता को भी पीड़ितों पे खर्च करने की बजाय उसको भी चहेतों पे लुटाया गया है। जिनके दरार भी मकान में नहीं आई उनके खातों में लाखों रुपए डाले गए और जिन प्रभावितों को, जिनका नुकसान हुआ था, जो पीड़ित थे, वो आज भी नम आंखों से सहायता की बाट जोड़ रहे हैं। इन सब चीजों का जश्न सरकार मना रही है।
ये सरकार विकास के मामले में, ये सरकार कानून व्यवस्था के मामले में, ये सरकार हर मामले में फेल है। सरकार का जो जश्न बनता है वो शायद इस बात का जश्न बनता है कि वो सरकार चली हुई है, अभी भी सरकार चली हुई है। और बड़ा दम भरते थे कर्मचारियों का हितैषी होने का, हजारों करोड़ रुपया प्रदेश के कर्मचारियों का सरकार की तरफ देय है। क्लास फोर क्लास थ्री कर्मचारी से लेके बड़े कर्मचारियों तक का भी लाखों रुपया देय हर कर्मचारी का सरकार की तरफ है। हजारों करोड़ की राशि बकाया है और कर्मचारी ये सोच रहे हैं कि उनके जीवन काल में क्या उनको ये राशि मिल जाएगी जो उन्होंने सारी आयु पैसा इकट्ठा करके जमा करके सरकार के खातों में जो पड़ा था, क्या उनके रिटायरमेंट पे, क्या उनके जीवन काल में वो राशि उनको मिल भी पाएगी या नहीं।